तो अभी यदि क्रोमा करेंगे तो ये ब्लू डिस्टर्ब करेगा, ठीक है ना। तो दोस्तों नमस्कार। 10 अप्रैल है, दस हज़ार, दस अप्रैल हम सभी लोग जानते हैं कि अब देखो क्या होता है कि मैं तो मेरे स्टूडियो में हूँ, तो मेरा इसको मैं थोड़ी देर के लिए मैं साइड में हटा लेता हूँ। तो दोस्तों नमस्कार, 10 अप्रैल है, हम सब लोग जानते हैं कि कोरोना पूरे वर्ल्ड में चल रहा है, मतलब पूरा वर्ल्ड, पूरी पृथ्वी बहुत डेंजर बीमारी है। जब पूरे वर्ल्ड में, पूरी सृष्टि में, यानी कि सृष्टि में कोरोना नामक बीमारी सिर्फ मनुष्य, मनुष्य को लगी है, यानी कि कोरोना की ये बीमारी सिर्फ मनुष्य को लगी है। पता नहीं सृष्टि में ऐसा क्यों हो रहा है। या तो हो सकता है कि सृष्टि में कुछ ऐसी बीमारियां हैं वो मनुष्य को लगती होगी। पृथ्वी, सृष्टि, अगर मैं आप लोगों से सृष्टि की बात करूंगा तो ब्रम्हा जी, सृष्टि का पूरा निर्माण ब्रम्हा जी ने किया था। ब्रम्हा जी, ब्रम्हा जी का पूरा मंदिर पुष्कर के पास में है, वहीं पर पुष्कर सरोवर है, यानी कि पूरी सृष्टि, उसमें सृष्टि में सब आ गया, चाहे थाईलैंड की जमीन हो, चाइना की जमीन हो, अमेरिका की जमीन हो, यूरोप की जमीन हो, मतलब पूरी सृष्टि का निर्माण करने वाले ब्रम्हा जी। ब्रम्हा जी ने भी इसलिए सृष्टि का निर्माण किया कि भगवान विष्णु का आदेश था। भगवान विष्णु, हम सब लोग जानते हैं कि कृष्ण भी विष्णु के अवतार, राम भी विष्णु के अवतार, और जितने भी देवता हुए वो सब विष्णु के अवतार है। विष्णु को हम सब लोग जानते हैं, भगवान विष्णु समुद्र में आराम से सोए रहते हैं समुद्र में, यानी कि भगवान विष्णु के आदेश पर ब्रम्हा जी ने एक कमल फेंका कमल का फूल फेंका और वहीं से ब्रह्मा जी ने सृष्टि, यानी कि ब्रह्मा जी ने ये जो अपन पढ़ते हैं ना कि चारों वेद, चारों वेद भी ब्रह्मा जी ने ही लिखे, चार वेद, उसी के अनुसार पूरी सृष्टि चली। कुल मिलाकर फिर आगे आगे बढ़ते रहे, बहुत समय बीता। हम आपको पुष्कर के तालाब भी बताएँगे, पुष्कर जी के दो चार इंटरव्यू भी बताएँगे। यानी कि जब सृष्टि का निर्माण हुआ, और ये जो ब्रह्मा जी का जो मंदिर देखते हैं, इस ब्रह्मा जी के मंदिर को भी कई बार आक्रमण और मतलब मुगलों ने इसको खंडित करवा दिया। ब्रह्मा जी को मंदिर को भी मुगलों ने खंडित किया हुआ है। जहां ब्रह्मा जी का मंदिर बरसों पुराना, मतलब चार हजार साल पहले ब्रह्मा जी के मंदिर के अवशेष मिलते हैं, चार हजार साल पहले के, यानी कि भगवान महावीर और जो मोहम्मद साहब है, पैगंबर मोहम्मद साहब, ये भी लगभग ढाई हजार साल पहले आए। उससे पहले चार हजार वर्ष पूर्व ब्रह्मा जी का मंदिर पुष्कर में बना था, उसके मूर्ति और पत्थर आज भी मिलते हैं। ये बहुत बड़ी बात है। कई सारे राजा हुए, हजारों सैकड़ों राजा हुए। राजा का मतलब जो लोग पैदा हुए, एक दूसरे को मारने काटने निकले या एक दूसरे की हिफाजत करने लगे, तो जो भी हिफाजत करता था किसी की, वो मुखिया बन जाता था। मुखिया मतलब प्रधान, प्रधान का मतलब राजा। ऐसे ही राजा बनने होंगे। धीरे धीरे व्यक्ति इधर उधर चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा, तो कुल मिलाकर पुष पूरी सृष्टि का निर्माण ब्रह्मा जी ने किया। पूरे वर्ल्ड में ब्रह्मा जी का एक ही मंदिर है, वो है पुष्कर में। पुष्कर के जल से स्नान करने से बहुत फायदे होते हैं। अब हम पुष्कर की बात करें तो चार हजार साल पहले तो पुष्कर के मंदिर आज भी मिलते हैं। तो अभी लगभग 600 साल पहले इधर मोहम्मद गोरी भी आया हुआ है। मोहम्मद गोरी ने भी आक्रमण किया साहब, कारण कि मोहम्मद गोरी तो अफगानिस्तान का था, अफगान, अफगानिस्तान का मोहम्मद गोरी। और अजमेर, हाँ हाँ हाँ, अजमेर की बात करते ही तो मज़ा आ जाता है बॉस, क्योंकि पुष्कर और अजमेर तो लगभग 20-22 किलोमीटर की दूरी है। बीच में पहाड़ है, बहुत बड़ी पहाड़ी थी। पहाड़ी के उस साइड पुष्कर जी और पहाड़ी के इस साइड अजमेर। अजमेर की जो बात करें ना, वो आना सागर कहते थे उसको, आना सागर, अजय मेरू। तो उसके बाद में ये ढाई दिन का झोंपड़ा, ये अजमेर, और अजमेर का मतलब ये सब इतने बड़े-बड़े संत यहाँ आते ही इसलिए थे कि ब्रह्मा जी का मंदिर था। पूरी सृष्टि का निर्माण ब्रह्मा जी ने किया है, पूरी सृष्टि का, क्योंकि धीरे-धीरे तो कई सारे धर्म बनते रहे, क्योंकि हम सब लोग जानते हैं कि धर्मों की क्या बात है कि भाई कौन पहले यहूदी भी थे। What is this यहूदी? यहूदी मतलब जब मोहम्मद साहब और ईसा मसीह से पहले यहूदी थे, यहूदी जिसको हम ईसा के पूर्व कहते हैं, ईसा के पूर्व सन 2000 ईसा के पूर्व, मतलब ईसा मसीह जब पैदा हुए, मशीनरी यानी कि ईसा मसीह भी एक संत थे और मोहम्मद साहब भी संत थे। ईसा मसीह मतलब ये सब यहूदी, यहूदी जो ईसा मसीह और मोहम्मद साहब से पहले, क्योंकि मोहम्मद साहब भी पैगंबर है, मतलब अल्लाह की बातों को आगे पहुंचाने वाला उसको पैगंबर कहा जाता है। और इस्लाम के लास्ट पैगंबर मोहम्मद साहब हैं, ऐसा मुझे नॉलेज है। और इधर ईसाई, ईसाई का मतलब ये अपने वही हो गया, क्या नाम है ईसाई साहब का उनका, <clears throat> जो जिनको सूली पे चढ़ा दिया था, और क्रिश्चियन है, और वो तो यानी कि यहूदी, यहूदी पहले थे, मतलब जो ईसाई धर्म है ना, ईसा मसीह, सॉरी ईसा मसीह, ईसा मसीह से पहले जो धर्म था वो यहूदियों का था। यहूदी बहुत ज्यादा क्रूर थे, अपने राजपाट को उसको एक दूसरे को मारते थे, गरीबों को फिर अत्याचार करते थे यहूदी। तो कोई किसी पर अत्याचार करेगा तो कोई न कोई संत तो पैदा होगा। तो उसी दरमियान मोहम्मद साहब और जिनको सूली पे चढ़ा दिया, किनको चढ़ाया? ईसा मसीह को। तो इस तरह से ये धर्म, मतलब जैन धर्म भी आया साहब। जैन धर्म में कौन है? प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव, हमारे ऋषभदेव केसरिया जी। और अंतिम चौबीसवें तीर्थंकर कौन है? भगवान महावीर। और इस तरह से ये सब, फिर ईसाई धर्म भी आया, बौद्ध धर्म भी आया। तो यानी कि सृष्टि का निर्माण ब्रह्मा जी ने किया है। सृष्टि के निर्माण करना वाला ब्रह्मा जी, ब्रह्मा जी ने ही सबको कमाना खाना सिखाया। लेकिन हर व्यक्ति ने अपना अपना धर्म अलग चेंज कर दिया है। आज भी हम लोग देखते हैं कि वाह यार, अब हम उस देवता को नहीं माने और अब हम इस देवता को मानेंगे। बी प्रैक्टिकल, जस्ट 2020 का साल है साहब। मान लो मैं पैदा तो हुआ हिंता गांव में, वहां पर मेरे माताजी वो थे, चावंडा माता थे, मेरे भेरू जी थे, लेकिन जब मैं उदयपुर में आ गया तो वहाँ पूजा कम कर रहा हूँ और इधर उदयपुर के देवताओं की पूजा ज़्यादा कर रहा हूँ, तो वहाँ ज़्यादा आस्था हो गई। मैं मान लो जगदीश मंदिर में जा रहा हूँ, जगदीश का मैं आराध्य कह रहा हूँ, तो यानी कि व्यक्ति समय समय पर अपने ईश्वर को और अपने धर्म को, मतलब है तो सब हिंदू धर्म की, लेकिन आप मेरे से ज़्यादा समझते हैं, समझो, उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता। लेकिन हम भी टाइम पास कर रहे हैं साहब, आपको इस तरह की जानकारी दे रहे हैं। पूरे उदयपुर में लॉकडाउन है और भगवान की दया से जैसा टूटा फूटा ज्ञान मेरे में है वो मैंने आपको बताया है। आप भी और ज़्यादा ज्ञानी हो तो मुझे फ़ोन करना, व्हाट्सएप पे भेजना, मैं आपको न्यूज़ चैनल में चला दूंगा। छोगालाल भोई, यानी कि आज जो तारीख है वो कौन सी है भाई, 10 अप्रैल हो गई है और 14-15 तारीख को हो सकता है कि उदयपुर खुल जाएगा। धन्यवाद, आपने मेरा भाषण सुना, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much, thank you. जय हिंद, जय मेवाड़। प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.